ऐसे कैसे मेहनत करना छोड़ दूं मेरे दोस्तों, अभी तो एक से एक हेल्पफुल वीडियोस लाना बाकी है, क्योंकि क्लास 11th वालों का English Core का पेपर बाकी है। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं निमेश सर आप सबका Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आप लोगों के डिमांड को देखते हुए मैं आज राइटिंग सेक्शन ले आया हूं दोस्तों। इसमें हम लोग टॉप 15 एमसीक्यू क्वेश्चन करने वाले हैं नोट मेकिंग और समरी राइटिंग से, ठीक है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिएगा, जम कर अपने सारे दोस्तों भी शेयर कीजिएगा, और जो भी बच्चे अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि आप बैक टू बैक लगातार वीडियोस अपलोड होने वाले English Core का, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों राइटिंग सेक्शन का जो पार्ट है नोट मेकिंग और समरी राइटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहां से क्वेश्चंस आते हैं। तो सारे इंपॉर्टेंट जो इस टॉपिक के क्वेश्चन है एक ही वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। क्वेश्चन वन आप लोग देख सकते हैं जो नोट मेकिंग से है, note should be dash form, note should be in dash form. Notes जो हम लोग लिखते हैं, नोट हम लोग कैसे लिखते हैं, मान लीजिए एक चैप्टर है, ठीक है, इतना बड़ा पैसेज दे दिया, अब पैसेज में पूरा लाइंस है, तो हम लोग नोट कैसे बनाएंगे, शॉर्ट में कैसे बनाएंगे, शॉर्ट में, ताकि याद रहे। तो याद रखिएगा नोट जो होता है ना, नोट मेकिंग हम लोग नोट जो लिखते हैं वो शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन टू आप लोग देख सकते हैं, नोट्स शुड बी डैश, ठीक है। नोट्स कैसा होना चाहिए, सीक्वेंशियल होना चाहिए, ठीक है, सेंसिबल भी होना चाहिए ताकि समझ सके, और लिजिबल और क्लियर भी होना चाहिए, यानी सुपाठ्य और स्पष्ट भी होना चाहिए। तो ये सब याद रखिएगा, यानी जब तीनों सही लगे तो आप लोग क्या टिक करके आइएगा, ऑल ऑफ these, ठीक है। सीक्वेंशियल होना चाहिए, सेंसिबल होना चाहिए, लेजिबल और क्लियर भी होना चाहिए, यानी all of these is the correct answer. आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन थ्री की ओर। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नोट मेकिंग का, ठीक है। ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है कि in note making we should avoid, ठीक है। नोट मेकिंग करते टाइम हमें किससे बचना चाहिए, तो याद रखिएगा हमेशा लॉन्ग सेंटेंस से बचना चाहिए। नोट मेकिंग में कभी भी लॉन्ग सेंटेंसेस का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। किसी भी टाइप का सेंटेंस का तो इस्तेमाल नोट मेकिंग में नहीं किया जाता है। नोट्स पॉइंट में लिखा जाता है, ठीक है, शॉर्ट होना चाहिए, सेंटेंस में इस्तेमाल नहीं किया जाता है। तो ये क्वेश्चन को ज्यादा याद करके जाइएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन फोर आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया है, in note making notes are not written in dash. वही क्वेश्चन नंबर थ्री को घुमा के पूछा गया है कि नोट मेकिंग में नोट्स किसमें नहीं लिखा जाना चाहिए, तो नोट्स मेकिंग में जो नोट्स है वो सेंटेंस में लिखा नहीं जाना चाहिए, ठीक है। लॉन्ग सेंटेंस का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और सेंटेंस में तो लिखना ही नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। In note making notes are written only in dash. Note making में हम लोग नोट्स किसमें लिखते हैं, याद रखिएगा फ्रेजेस में, ठीक है, वाक्यांश में। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर सिक्स में कि while preparing notes which is never used. जब हम लोग नोट्स बनाएंगे ना, जब हम लोग नोट बनाएंगे तो उसमें हम लोग किसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, किसका प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है, कभी नहीं करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कंप्लीट सेंटेंस का कभी भी हम लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे। Complete sentence, long sentence, sentence, इसका इस्तेमाल हम लोग नोट मेकिंग में करते ही नहीं है। इसको ध्यान से समझ लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सेवन।
While writing a note which of the following is freely used. जब हम लोग नोट मेकिंग बनाएंगे, नोट बनाएंगे, ठीक है, किसी चीज का नोट बनाएंगे तो हम लोग किसका फ्रीली यूज करेंगे, धड़ल्ले से एकदम इस्तेमाल करेंगे, स्वतंत्र रूप से हम लोग इस्तेमाल करेंगे, किसका प्रयोग करेंगे आप सही पता है, एब्रीविएशंस का हम लोग नोट मेकिंग में धड़ल्ले से इस्तेमाल करेंगे। सर एब्रीविएशन समझा दिए, एब्रीविएशंस होता क्या है? ये जो एब्रीविएशंस होता है ना, किसी वर्ड को हम लोग शॉर्ट में लिखेंगे। जैसे एजुकेशन, एजुकेशन बहुत बड़ा वर्ड है तो उसको हम लोग क्या लिखेंगे, ई डी यू, इस तरह शॉर्ट लिखेंगे। गुड मॉर्निंग आप लोग मैसेज करते हैं ना, तो गुड मॉर्निंग कैसे लिखते हैं, गुड मॉर्निंग, ठीक है, इस तरह शॉर्ट में लिखते हैं ना, तो आप लोग समझ जाते हैं। तो इसी को हम लोग एब्रीविएशंस बोलते हैं। तो नोट मेकिंग जब हम लोग बनाएंगे ना, तो एब्रीविएशंस का हम लोग पूरा धड़ल्ले से यूज करेंगे, याद कर लीजिएगा, एब्रीविएशंस का हम लोग धड़ल्ले से यूज करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 8 आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया, symbols are freely used in dash. Symbols का भी इस्तेमाल हम लोग कहां करते हैं, तो सिंबल्स का भी हम लोग फ्रीली यूज करते हैं किसमें, नोट मेकिंग में। तो दो चीज का नोट मेकिंग में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, एक एब्रीविएशंस का और एक सिंबल्स का, ठीक है। मान लीजिए सिंबल्स क्या होता है सर, मान लीजिए आप किसी चीज को इक्वल बोलना चाहते हैं तो इक्वल के लिए ये दे दीजिए, ठीक है, बड़ा है या छोटा है इस तरह साइन दे दीजिए, इस तरह को हम लोग सिंबल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सिंबल्स। तो सिंबल्स का इस्तेमाल करते हैं और एब्रीविएशन सिखा दिए, ये दोनों का याद कर लीजिएगा, सिंबल्स पूछे या एब्रीविएशन पूछे, दोनों का हम लोग इस्तेमाल करते हैं नोट मेकिंग में, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, एब्रीविएशंस का हम लोग फ्रीली यूज कहां करते हैं, नोट मेकिंग में। सिंबल्स का हम लोग फ्रीली यूज कहां करते हैं, नोट मेकिंग में। अगर दोनों आ जाए कि एब्रीविएशंस और सिंबल्स का हम लोग फ्रीली यूज कहां करते हैं, तो नोट मेकिंग में ही करते हैं। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 9। क्या क्वेश्चन में पूछा गया कि which of the following is not use in note making. Note making में जो है निम्नलिखित में से किसका जो है उपयोग, किसका प्रयोग नोट मेकिंग में नहीं किया जाता है। तो याद रखिएगा नोट मेकिंग में एब्रीविएशंस का इस्तेमाल किया जाता है, हाँ या ना। कीवर्ड्स इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स है उसका इस्तेमाल किया जाता है। जब हम लोग नोट मेकिंग बनाएंगे तो टाइटल तो शीर्षक देंगे ही देंगे, ये कोई लेटर राइटिंग नहीं है जो हम लोग डेट का इस्तेमाल करेंगे। यानी नोट मेकिंग में किसका इस्तेमाल नहीं किया जाता, option D is the correct answer, date का इस्तेमाल हम लोग नहीं करते हैं, ठीक है, याद रखिए। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10, which what is the correct sequence in note making. ठीक है, नोट मेकिंग बनाने का सही क्रम क्या है, करेक्ट सीक्वेंस क्या है, सबसे पहले क्या देंगे, उसके बाद क्या देंगे और उसके बाद क्या देंगे। तो जब भी हम लोग नोट मेकिंग बनाएंगे ना तो सबसे पहले टाइटल यानी हेडिंग देंगे, क्या देंगे, हेडिंग देंगे, उसके बाद सब हेडिंग देंगे, उसके बाद मेन पॉइंट्स देंगे। जब भी फिल्म देखिएगा ना तो फिल्म में मेन हीरो आगे होता है, उसके बाद सब हीरो होता है, उसके बाद मेन पॉइंट्स होता है। यानी कि जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट आंसर है। सबसे पहले हम लोग नोट मेकिंग में हेडिंग का इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद सब हेडिंग का इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद पॉइंट्स का इस्तेमाल हम लोग करेंगे। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है।
आगे जो क्वेश्चन है कि what are the proper forms of numbering, heading, sub heading and points, ठीक है। यानी क्वेश्चन पूछा गया कि नोट जब मेकिंग करते हैं तो हेडिंग यानी शीर्षक, उपशीर्षक और बिंदुओं को जो है किस तरह हम लोग सजाते हैं, क्रमिक करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा all of these. All of these जो है वो करेक्ट आंसर है। सबसे पहले याद रखिएगा हम लोग कैसे इस्तेमाल करते हैं, वन टू थ्री का लिखते हैं, ठीक है, ये मेन पॉइंट्स हो गया। इसका अगर सब पॉइंट्स बनाएंगे तो इस तरह वन टू थ्री लिखेंगे, और सब पॉइंट्स का सब पॉइंट्स बनाएंगे तो इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी तीनों का हम लोग यूज करते हैं नोट मेकिंग में। याद रखिएगा पॉइंट नंबर वन देखिए हम लोग नोट बनाए, अब इस वन का हम लोग का कुछ पॉइंट मिल गया तो इस तरह वन लिखेंगे, अब इस वन का कुछ पॉइंट मिल गया तो इस तरह ए देके लिखेंगे। तो ये हम लोग पॉइंट्स बनाने में काम आता है, ये तीनों का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, यानी ऑल ऑफ these जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या पूछा गया, summary should not exceed dash of the length of the original text. ये जो हम लोग समरी लिखते हैं, मान लीजिए इतना बड़ा पैसेज दे दिया, पैसेज में बहुत बड़ा पैसेज है, ठीक है, मान लीजिए दो सौ चालीस वर्ड का पैसेज है, तो उसको हम लोग क्या दो सौ चालीस का दो सौ चालीस लिख देंगे? नहीं लिखेंगे, उसका मेन मेन पॉइंट्स को लिखेंगे, समरी बनाएंगे। तो याद रखिएगा समरी का जो लेंथ होता है, लंबाई होता है ना, मान लीजिए दो सौ चालीस वर्ड का है, कितना वर्ड का है, दो सौ चालीस का, उसको हम तीन से डिवाइड देंगे यानी अस्सी, ठीक है, यानी अस्सी वर्ड्स का हम लोग समरी लिखेंगे। तो समरी का जो लेंथ होता है ना वन बाई थर्ड होता है, ठीक है। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। जितना भी वर्ड्स का पैसेज है, मान लीजिए तीन सौ वर्ड्स का पैसेज है तो तीन से डिवाइड दे दीजिएगा, यानी सौ वर्ड्स का हम लोग को समरी लिखना है। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। क्वेश्चन थर्टीन में क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं कि जो समरी होता है ना उसमें क्या कंटेंट होता है, समरी में क्या शामिल होना चाहिए, तो समरी में शामिल होना चाहिए मैन आइडिया, ठीक है, क्या है आइडिया, मैन आइडिया, यानी ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है। The summary contains main idea, the summary contains main idea. Clear हो गया। आगे बढ़े लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number fourteen, a summary should contain, a summary should contain, summary में क्या होना चाहिए, तो समरी में ग्लोसरी या कीवर्ड्स या क्या होना चाहिए, एब्रीविएशंस या डेट। याद रखिएगा कीवर्ड्स होना चाहिए, क्या होना चाहिए, कीवर्ड्स। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। समरी में कीवर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। चलिए आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देख सकते हैं इस, ठीक है, इस पार्ट का कि which of the following is not a part of summary writing. Summary writing का इनमें से कौन सा पार्ट नहीं है। समरी राइटिंग का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है फिफ्टीन, तो इसको याद कर लीजिएगा। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर, एकदम एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है। Exact word from the text, हूबहू जो टेक्स्ट में दिया है उसको हम दोबारा छापेंगे तो पैसेज ही ना बन जाएगा, तो पूरा एग्जैक्ट वर्ड्स को हम लोग को छापना नहीं है समरी राइटिंग में, ठीक है। तो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। लगातार वीडियोस अपलोड होगी, आप लोग चैनल बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, सारे दोस्तों में जमकर शेयर कीजिएगा, क्योंकि अब लगातार वीडियोस अपलोड होने वाली है, ठीक है, राइटिंग सेक्शन की। अब लेटर राइटिंग का जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, फिर नोटिस राइटिंग आप लोग को मिल जाएगा, आर्टिकल राइटिंग फिर उसके बाद मिलेगा, रिपोर्ट राइटिंग उसके बाद मिलेगा। तो बने रहिए और सारे पोर्शन जो है मैंने आप लोगों से वादा किया कि आज ही मैं कंप्लीट करूंगा, चाहे रात क्यों ना लग जाए, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जमकर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।